हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर। आज हम B.sc 2nd year के botany के पेपर फर्स्ट के यूनिट फर्स्ट का इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं। टॉपिक है पानी के रासायनिक एवं भौतिक गुण। यह वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो यह आगे भी पूछा जाएगा, तो इस क्वेश्चन को जरूर याद कर लें। क्वेश्चन एग्जाम में इस प्रकार आएगा, पानी के रासायनिक एवं भौतिक गुण बताइए या पानी के रासायनिक गुण बताइए। तो देखते हैं इसका उत्तर होगा पानी के रासायनिक एवं भौतिक गुण। पानी के रासायनिक एवं भौतिक गुण निम्न प्रकार से हैं। पहला है, गुण है घनत्व। जल का सर्वाधिक घनत्व चार डिग्री सेल्सियस होता है। इस गुण के कारण अत्यधिक न्यून ताप पर भी जल गहरी झीलों तथा समुद्र में जम नहीं पाता है। जब निचले स्तरों का तापमान चार डिग्री से कम हो जाता है तो ऊपर तो जल ऊपर उठता है। जब नीचे के स्तरों पर तापमान चार डिग्री से कम हो जाता है तो जल ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट हो जाता है तथा सतह पर जम जाता है तथा नीचे स्थित जल स्तर का तापमान जमाव बिंदु तक नहीं पहुंच पाता है। इसीलिए सतह पर जमी झील के नीचे स्थित जल में सजीव जीवित रहते हैं। नीचे जमाव तक बिंदु तक नहीं पहुंचने के कारण झील में उपस्थित जीव जिन जीवित रहते हैं। दूसरा है क्वथनांक। दूसरा है क्वथनांक। जल का क्वथनांक सर्वाधिक होता है। इसका क्वथनांक अधिक होने के कारण इसके अणुओं के मध्य गठबंधन है। यदि जल का क्वथनांक अधिक नहीं होता तो कोशिकाओं में जैविक क्रियाएं, क्रियाओं का संपन्न होना संभव नहीं होता। क्वथनांक का यदि क्वथनांक सर्वाधिक नहीं होता है तो इसके कारण अणुओं के मध्य गठबंधन नहीं होता और कोशिकाओं में जैविक क्रियाओं के बीच संपन्न होना संभव नहीं होता। तीसरा है गलनांक। तीसरा है गलनांक। जल का गलनांक बिंदु भी सर्वाधिक होता है। जल का गलनांक बिंदु भी सर्वाधिक होता है। यह भी जल अणुओं के मध्य प्रबल अंतराण्विक बंधों का परिणाम है। यह भी जल के अणुओं के मध्य प्रबल अंतराण्विक बंधों का परिमाण है। नेक्स्ट है फोर वाष्पन ऊष्मा। नेक्स्ट गुण है वाष्पन ऊष्मा। जल की उच्च वाष्पन ऊष्मा होती है। वाष्पन ऊष्मा ऊर्जा की वह मात्रा है जो एक ग्राम द्रव्य को वाष्प में परिवर्तित करने के लिए जो एक ग्राम द्रव्य को वाष्प में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक होती है। जल के वाष्पन ऊष्मा 540 कैलोरी तथा पाँच सौ छियानवे कैलोरी होती है। जल की वाष्पन ऊष्मा होती है 540 से पाँच सौ छियानवे। उच्च वाष्पन ऊष्मा भी सजीवों के तापमान नियंत्रण में सहायक होती है। नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट पॉइंट है फाइव, विशिष्ट ऊष्मा। नेक्स्ट पॉइंट है विशिष्ट ऊष्मा। जल की विशिष्ट ऊष्मा तरल अमोनियम के बाद सर्वाधिक होती है। किसी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा वह ऊर्जा होती है जो पदार्थ के ताप पर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने में आवश्यक होती है। इस गुण के कारण जल के गर्म होने की प्रक्रिया बहुत धीमी होती है, जो जैविक क्रियाओं के लिए महत्वपूर्ण है। जल की उच्च विशिष्ट ऊष्मा 1.0 के कारण यह जी सजीवों के तापमान नियंत्रण करने में सहायक होता है। यह सजीवों के तापमान नियंत्रण करने में सहायक होता है विशिष्ट ऊष्मा। नेक्स्ट पॉइंट है पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट पॉइंट है पृष्ठ पृष्ठ तनाव। इसमें देखते हैं वह बल जो जल की सतह पर क्रियाशील होता है। वह बल जो जल की सतह पर क्रियाशील होता है उसे पृष्ठ तनाव कहते हैं। जल का पृष्ठ तनाव कहलाता है, जिसका मान जीरो डिग्री से, जिसका मान 20 डिग्री सेल्सियस पर बेहतर अगर सेमी, अगर अपॉन सेमी होता है। इस गुण के कारण जल केशिका नली में 0.03 मिमी व्यास 120 सेमी चढ़ सकता है। जल के इसी गुण के कारण संभवतः पौधों में वाहिकाओं द्वारा रसारोहण होता है। जल के इसी गुण के कारण पौधों में वाहिकाओं द्वारा रसारोहण होता है, जल का ऊपर की तरफ गमन होता है। नेक्स्ट बिंदु है गुप्त ऊष्मा। जल की गुप्त ऊष्मा का मान भी उच्च होता है। वह ऊर्जा जो एक ग्राम ठोस को द्रव में परिवर्तित करने में आवश्यक होती है गुप्त ऊष्मा कहलाती है। गुप्त ऊष्मा वह होती है जल, वह ऊष्मा होती है जो एक ग्राम ठोस को द्रव में परिवर्तित करने के में सहायक होती है। एक ग्राम ठोस को द्रव में परिवर्तित करने में सहायक होती है। पानी के जमाव से पूर्ण भारी मात्रा में ऊष्मा का विमोचन होता है, जो वास्तव में केशिकाओं, जो वास्तव में कोशिकाओं में जल के जमने से रुकती है, जो वास्तव में कोशिकाओं में जल रोकने से जमने से रोकती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है तनन सामर्थ्य। इसमें देखते हैं जल अणुओं के मध्य आसंजन एवं संजन के कारण इसमें प्रत्यास्थता पाई जाती है। जल का यह गुण रसारोहण में सहायक होता है। जल का यह गुण रसारोहण में सहायक होता है। नेक्स्ट टॉपिक है विषाकिसिता विस्कासिता। नेक्स्ट टॉपिक है विस्कासिता। इसमें देखते हैं जल की विकसा विकासिता या श्यानता द्रव अवस्था में कम होती है, इसी कारण यह पौधे में आसानी से बहता है। तापमान में वृद्धि से श्यानता में कमी होती है। तापमान में वृद्धि से श्यानता में कमी होती है। नेक्स्ट है जल रंगीन होता है। नेक्स्ट है जल रंगीन होता है, इसलिए इसमें प्रकाश गहराई में प्रवेश कर सकता है, जिसमें गहरे जल में पाए जाने वाले पादपों में प्रकाश संश्लेषण संभवतः हो पाता है। जल रंगीन होता है, रंगहीन होता है, रंगीन। इसके अतिरिक्त पत्ती के भीतरी ऊतकों तक प्रकाश प्रवेश कर पाता है। नेक्स्ट है जल अनेक जैविक क्रियाओं जैसे विसरण, परासरण एवं अन्य अंत चूषक का प्रदर्शन करता है। जल अनेक जैविक क्रियाओं जैसे विसरण, परासरण एवं अंत चूषण का प्रदर्शन करता है। उपयुक्त गुणों के कारण जल विभिन्न जैविक क्रियाओं के लिए पादप कोशिकाओं तथा ऊतक में आदर्श माध्यम का कार्य करता है। इसे इन गुणों को जल के रासायनिक गुण कहा जाता है, रासायनिक या भौतिक गुण कहा जाता है।